नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NewZ World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। गाजीपुर बॉर्डर पर बैरिकेड्स लगा दिए गए हैं, जिससे एन-एच 24 पूरी तरीके से बंद हो गया है। नोएडा से अक्षरधाम जाने वाले रास्ते के अलावा दिल्ली से इंदिरापुर और नोएडा जाने वाले रास्ते को बंद कर दिया गया है। उत्तर और मध्य भारत में सर्दी का सितम जारी। दिल्ली में आज सुबह से घना कोहरा छाया हुआ। कोहरे के वजह से विजिबिलिटी काफी कम हो गई है, जिससे लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। और वहीं भारत में पिछले 24 घंटे में कोविड 19 के तेरह नए मामले सामने आए। देश भर में पिछले 24 घंटे में 127 कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत हुई है। देश में अब तक कोरोना संक्रमण से एक लाख चौवन हजार दो सौ चौहत्तर लोगों की मौत हो गई। ओवैसी ने कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस को जमकर खरीखोटी सुनाई। ओवैसी को भाजपा की बी टीम बताए जाने से नाराज ओवैसी ने कहा कि मैं स्पष्ट कर दूं कि मैं किसी भी टीम का नहीं हूं, मैं सिर्फ जनता का हूं। दिल्ली स्थित इजरायली दूतावास के पास हुए बम धमाके में एक और बड़ा खुलासा हुआ है। एबीडीसी की टीम को अंदेशा है कि विस्फोट में एनर्जी ड्रिंक का इस्तेमाल किया गया है। एबीडीसी की टीम को जांच के दौरान एनर्जी ड्रिंक की कैन के कुछ टुकड़े भी मिले थे, जिसके बाद जांच पड़ताल अभी की जा रही है। बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली को अस्पताल से छुट्टी मिल गई है। एंजियोप्लास्टी होने के बाद उन्हें अस्पताल से छुट्टी मिली है। उन्हें एक सप्ताह पूरी तरीके से आराम करने की हिदायत दी गई है। डॉक्टर के मुताबिक सौरव गांगुली की तबीयत अब ठीक है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में बैंक से कैश लेकर लौट रहे बुजुर्ग से बाइक सवार बदमाशों ने 9 लाख रुपए लूटकर फरार हो गए हैं, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। घटनास्थल के पास लगे सीसीटीवी कैमरे में बदमाशों की तस्वीर कैद हो गई है, जिसके बाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया, बदमाशों की तलाश शुरू की। गोरखपुर में दो बहन और एक भाई का अपहरण कर भाग रहे बाइक सवार खुद को गांव वालों से घिरा देख बच्चों को छोड़कर फरार हो गए हैं, जिसके बाद पुलिस ने बच्चों को परिजनों को सौंपा और बदमाशों की तलाश शुरू की। राजस्थान में बिना मां बाप की बच्ची के साथ चचेरे भाई भाभी गर्म सरिया और सिगरेट से जगह जगह दाग देते थे, जिसके बाद पड़ोसी ने वीडियो बनाकर वायरल कर दिया। पुलिस ने मामले पर संज्ञान लिया, आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेजा। गाजियाबाद में हुए विवाद में युवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई। खेल के दौरान दोनों युवकों में झगड़ा हो गया था। उस दौरान वहां मौजूद अन्य युवाओं ने मामला शांत करा दिया, लेकिन उसके बाद आरोपी युवक अपने घर से तमंचा ले आया और दूसरे युवक को गोली मार दी। पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार। रांची में एक नशेबाज शख्स ने अपनी मां की हत्या कर दी। मां का कसूर इतना था कि खाना बनाने में देरी हुई तो शख्स ने डंडे से मां पर हमला बोल दिया, जिसके चलते महिला की मौत हो गई। ग्रामीणों ने शख्स को पकड़ लिया, जिसके बाद पुलिस ने शख्स को गिरफ्तार कर लिया। अहमदाबाद में कक्षा आठ में पढ़ने वाली छात्रा ने घर में फंदे से लटककर आत्महत्या कर ली, जिसके बाद परिजनों में कोहराम मच गया। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में लड़की गर्भवती थी। फिलहाल पुलिस जांच कर रही है।
और वहीं वाराणसी के एक स्कूल में पढ़ने गई कक्षा नौ की तीन छात्राएँ वापस घर नहीं लौटी। काफी खोजबीन के बाद तीनों का पता नहीं लगा तो परिजनों ने पुलिस को सूचना दी। पुलिस तीनों छात्राओं के स्कूल के आसपास लगे सभी सीसीटीवी कैमरे की फुटेज खंगाल रही है। उनकी तलाश अभी की जा रही है। दिल्ली में कार खराब होने के बाद दोस्त के आने का इंतजार कर रहे कारोबारी को बदमाशों ने लूट लिया। ब्रीजा कार सवार बदमाशों ने कारोबारी की कार के पास आकर उसे जान से मारने की धमकी दी और नकदी और अन्य सामान लेकर फरार हो गए। पीड़ित कारोबारी की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज किया। पंजाब में मंदिर के अंदर घुसकर कुछ अज्ञात हमलावरों ने पुजारी और एक युवती पर फायरिंग कर दी, जिसके बाद पुजारी गंभीर रूप से घायल हुआ है। पुजारी को तीन गोली लगी और युवती को दो गोली लगी है। घायल हालत में पुजारी और युवती को अस्पताल में भर्ती कराया। कुशीनगर जिले में देर रात स्वैट और पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने चार तस्करों को एक कुंटल 27 किलोग्राम चरस के साथ पकड़ा है। इसकी कीमत लगभग सात करोड़ बासठ लाख रुपए बताई जा रही है। और वहीं कुशीनगर में सात साल की दुष्कर्म पीड़िता को भर्ती कराने के लिए भाजपा विधायक को खुद सामने आना पड़ा। फिर छह घंटे बाद मासूम को आईसीयू में भर्ती करा के इलाज शुरू किया गया। देर शाम मासूम बिटिया का दो घंटे का ऑपरेशन चला। ऑपरेशन के बाद आईसीयू में होश आने पर इमरजेंसी वार्ड में शिफ्ट किया गया। बहराइच में रेडीमेड कपड़ों की दुकान में भीषण आग लग गई, जिसके बाद इलाके में अफरा तफरी मच गई। हादसे में जलकर करीब दो लाख रुपए का सामान जलकर खाक हो गया। जानकारी पर पुलिस कर्मी स्थानीय लोगों की मदद से कड़ी मशक्कत के बाद आग बुझाने का प्रयास किया है, लेकिन तब तक काफी नुकसान हो चुका था। लखनऊ में दंपत्ति ने देर रात फांसी लगाकर जान दे दी। सुबह जानकारी होने पर पुलिस पहुँची है। दोनों शवों को कमरे से बाहर निकलकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। शुरुआती पड़ताल में सुसाइड नोट मिला है, जिसमें कर्ज में डूबे होने की बात सामने आई। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। मऊ में दो किराना की दुकानों को चोर ने निशाना बनाया। दोनों दुकानों से लाखों रुपए का सामान लेकर फरार हो गए हैं। चोरों ने शटर तोड़कर वारदात को अंजाम दिया था। फिलहाल पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया। सोनीपत में हमलावरों ने एक युवक के सिर और पैर में गोली मारकर हत्या कर दी। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। परिजनों को सौंप दिया गया है। उसके बाद शव पुलिस ने पिता के बयान के आधार पर आगे की जांच करी जा रही है। गोरखपुर में एमबीबीएस में दाखिला पाने के लालच में एक युवक ने 22 लाख रुपए गंवा दिए। दाखिला ना होने पर रुपए वापस मांगे गए, जिसके बाद जालसाज ने चार चेक दिए जो बाउंस हो गए। पीड़ित ने पुलिस से शिकायत की। बहराइच में मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने एक करोड़ सात लाख रुपए की स्मैक के साथ एक तस्कर को गिरफ्तार कर लिया। फिलहाल पुलिस तस्कर से पूछताछ कर रही है। लगातार तस्करी की शिकायत पर पुलिस ने यह बड़ी कार्रवाई की। और वहीं केंद्र ने एक फरवरी से सिनेमा हॉल को 100 प्रतिशत क्षमता से संचालित करने की अनुमति दे दी है। अब इस संबंध में सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने सिनेमा हॉल और सिनेमा घरों के लिए एक एसओपी जारी की। अभिनेता सोनू सूद ने कथित अवैध निर्माण से जुड़े मामले में सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। सोनू सूद ने बॉम्बे हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती दी। फिलहाल पाँच मिनट पच्चीस खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewZ World India के साथ। नमस्कार।